प्रथम तहलका न्यूज कि सब्सक्राइब सब्सक्राइब है एक पटाका फैक्टरी में ब्लास्ट की ये बड़ी खबर सामने आ रही है आपको बता देगी इस ब्लास्ट में छे लोगों की मौत और बारा लोगों के जुलसने की खबर सामने आ रही है इस ब्लास्ट के बाद मौके पर राहत और बचाव का कारे शुरू किया जा चुका है आपको बता देगी उना के तालीवाल में पटाका फैक्टरी में ब्लास्ट के खबर सामने आई है और घायर लोगों को उना के नजदी के अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करवाए गया है और खबर तो ये भी सामने आ रही है कि मेतकों में तीन साल की मासूम बच्ची भी शामिल है इस वाट के लिए बड़ी खबर हिमाचल से आपको बता देगी हिमाचल प्रदेश के उना जिले में फैक्टरी में हुए ब्लास्ट की ये बड़ी खबर सामने आ रही है आपको बता देगी इस ब्लास्ट में छे लोगों की मौट हुए है तो वही 12 लोगों के जलस्ने की ये बड़ी खबर सामने आई है आपको बता देगी ब्लास्ट के बाद मौके पर रहत और बचाव का कारे शुरू किया जा चुका है आपको बता देगी हिमाचल परदेश के तहली माल में पटाका फैक्टरी में ये भ्लास्ट की बड़ी ख़बर सामने आई है। आपको बता देगी 6 लोगों की मौत और 12 लोगों के जुलसने की ख़बर सामने आ रही है। आपको बता दे कि घायल लोगों को उना अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करवाए गये हैं और ख़वर सामने आ रही है कि अमरितकों में तीन साल की बच्ची भी शामिल है यह इस बड़ी ख़वर जो ही माचल से आ रही है एक बसर से इस बड़ी ख़वर के बारे में आप ब्लास्ट के बाद मौके पर राहत और बचाव का कारे शुरू किया जा चुका है आपको बतारेगी उना के तहली वाल में पटाका फैक्टरी में ब्लास्ट के ख़वर सामने आई है और घायल लोगों को उना के नजदी के अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करवाए गय कि मित्तकों में तीन साल की मासूम बच्ची भी शामिल है